Hello friends, welcome back on my channel Sumero Kitchen. आज हम बनाएंगे hare chane ka nimona। जी हाँ फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में ये निमोना। आप एक बार बना के ज़रूर देखिएगा। इस समय सीज़न भी चल रहा है निमोना का। मार्केट में कुछ इस तरह से आपको अवेलेबल होते हैं ये, इसमें से हरे चने निकलते हैं। तो ये देखिए, इसमें से हमें सारे चने जो है ये यहाँ इसमें से छील के निकाल लेने हैं दाने। ये हमने निकाल के रख लिए, एकदम फ्रेश हरे चने हैं। इसको हमें मिक्सी में थोड़ा सा पानी डालकर पेस्ट तैयार कर लेना है। आप सिल से पीसना चाहें तो सिल से भी पीस सकते हैं। ये देखिए, हमने पेस्ट को तैयार कर लिया है। और साथ में ही हमने ये तीनों चीज़ें ले ली हैं। एक बड़ा साइज़ का प्याज कटा हुआ और दो हरी मिर्चें कटी हुई और आठ दस लहसुन की कलियां कटी हुई। इन तीनों चीज़ों को हमने मिक्सी में डालकर पीस लिया है दरदरा। अगर आप महीन पेस्ट बनाना चाहें तो महीन पेस्ट भी बना सकते हैं। हमने यहाँ पे दरदरा पेस्ट बनाया है। और यहाँ पे हमने कढ़ाई ली है, लोहे की कढ़ाई ली है। इसमें हमने ऑयल डालकर गर्म कर लिया है। थोड़ा सा हमने जीरा डाल दिया। जीरा तड़क जाने पर हमने यहाँ पर पेस्ट डालना है। तो तीनों चीज़ों का हमने पेस्ट तैयार किया था। अदरक अदरक भी अगर आप डालना चाहें तो अदरक भी इसमें डाल सकते हैं। यहाँ पे हमने तीन चीज़ डाली है, प्याज, लहसुन और मिर्च। और ये देखिए, यहाँ पे हम भून लेते हैं इसको, प्याज को। तब तक भूनेंगे जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता है। फ्रेंड्स, अगर आपने हमारे फेसबुक पेज को लाइक नहीं किया है तो फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं Sumero Kitchen नाम से। और हमारे ट्विटर को भी आप फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। और हमारे इस चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और साइड में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको आने वाले नई नई रेसिपीज़ के नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। और अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। यहाँ देखिए, भुनने के बाद हमने यहाँ पे एक चम्मच धनिया पाउडर डाल दिया। उसके बाद हमने आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया। इन दोनों को हम मिला लेंगे और इनको भी साथ में ही भून लेंगे। ये देखिए, तेल छोड़ने लगा है। अब हमने यहाँ पे थोड़ा सा दो चुटकी हींग डाली है।
देखिए इस तरीके से हम चला लेते हैं। मसाले काफ़ी अच्छी तरह से भुन चुके हैं। आप देख सकते हैं तेल छोड़ने लगे हैं। इसी में हम डाल देंगे जो हमने पेस्ट तैयार किया था हरे चने का। ये सारा पेस्ट हमने इसमें डाल दिया है। इसको भी इसी के साथ में अब हम भून लेंगे, ये कच्चा ना रह जाए। थोड़ा सा हम इसमें पानी डाल देंगे, जिससे कि हमारा मसाला जले ना और ये चना जो है चिपके ना नीचे। तो आपको इस हरे चने को इसी तरह से भून लेना है। ये देखिए हमारे चने अच्छे से भुन के तैयार हो चुके हैं। आप देख सकते हैं इसका कलर भी चेंज हो चुका है। अब हमें यहाँ पे इसमें धीमे धीमे थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करना है। ज़्यादा एक साथ पानी ना डालिएगा, वरना फिर ज़्यादा भी हो सकता है, आप कम नहीं कर सकते। आप थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, आपको आइडिया लग जाएगा आपको कितनी ग्रेवी रखनी है। आपको ज़्यादा पतला करना है, ज़्यादा पतला कर सकते हैं। ज़्यादा ग्रेवी वाला रखना है, थोड़ा सा गाढ़ा रसा तो आप कम पानी यूज़ करिए। तो आप थोड़ा थोड़ा मिलाते जाएंगे तो आपको आइडिया लगता जाएगा। ये देखिए हमने यहाँ पे इतना पतला रखा है। चना तो हमारा ऑलरेडी भुन चुका था मसाले के साथ। अब यहाँ पे हम लास्ट में पानी डालकर थोड़ा सा इसको और पका लेंगे। ये देखिए बुलबुले आने लगे हैं। इसी में साथ में हम डाल देंगे ये थोड़े से चने के साबुत दाने जो हमने निकाल के रख लिए थे, हमने पीसे नहीं थे मिक्सी में। तो इसको भी हम ऊपर से डाल देते हैं और इसके साथ में हम नमक स्वाद अनुसार डाल देंगे, जिससे कि जो लास्ट में हमने साबुत चने डाले हैं वो भी अच्छे से गल जाएं। और ये मिर्च, लाल मिर्च पाउडर आप डाल सकते हैं अगर चाहें तो, अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा। इन दोनों चीज़ों को अच्छे से चला लेते हैं। और साबुत चने हमने यहाँ पे डाले हैं, इसका स्वाद भी अलग अच्छा सा आता है, मुंह में आ जाता है। आप इसकी जगह आलू भी डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर अच्छी लगे तो इसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए। Thanks for watching my channel Sumero Kitchen.